नमस्कार मेरे किसान भाइयों, किसान साथियों, ये जो समय है ये ही गन्ने की फसल के लिए बहुत उपयुक्त समय है। इसी समय पे अगर सही ट्रीटमेंट गन्ने का करा जाए तो बहुत अच्छा उत्पादन किसान भाई ले सकते हैं। आज मैं कई दिनों बाद अपने इस रिंग पिट गन्ने पे पहुंचा हूं और किसान साथियों पैंसठ दिन का आज ये हुआ है। लाइन से लाइन की दूरी छः फीट और खड्डे से खड्डे की दूरी सिर्फ दो से डेढ़ फीट है किसान साथियों। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा कि और सिर्फ पंद्रह दिनों में ये पूरी धरती को ढक लेगा। ये देखिए किसान साथियों, बिल्कुल मिलने को तैयार है ये। एक खड्डे में किसान भाइयों बारह से तेरह दो आंख के टुकड़े रखे गए थे और वही जो नॉर्मल ट्रीटमेंट है, हम वही खाद एनपीके, यूरिया, ह्यूमिक, इन सब का प्रयोग करा गया और इसमें कोई स्पेशल काम नहीं करा गया किसान भाइयों। और सिर्फ एक बार इसकी खड्डों की निराई मैंने करवाई है और आपके सामने रिजल्ट है। पूरा का पूरा खेत ऐसा ही है किसान भाइयों, जिसे देख के बहुत मन खुश होता है किसान का। किसान भाइयों, रिंग पिट गन्ना करने से पहले कई मेरे किसान भाइयों के मन में ये दिक्कत रहती है, बहुत सारे डाउट रहते हैं। मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है डाउट क्लियर करने के लिए, थोड़ा सा मैं और करने की कोशिश करता हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हर वीडियो से किसानों को कुछ ना कुछ जानकारी जरूर मिले खाद के बारे में, गन्ने के बारे में, रिंग पिट के बारे में, ट्रेंच के बारे में, सिंगल लाइन के बारे में, डबल लाइन के बारे में, और अच्छे अच्छे किसानों से भी मिलवाने की आपको इस साल कोशिश करूंगा अब, क्योंकि सब किसानों के खेत अब तैयार होने लग रहे हैं। किसान भाइयों, बहुत सारे मेरे किसान भाई कहते हैं कि सिर्फ एक आंख का टुकड़ा लगाना चाहिए, हमने इसमें दो आंख के टुकड़े लगाए जिसका हमें बेहतर रिजल्ट मिला, एक से भी ज़्यादा बेहतर। किसान भाइयों, कुछ किसान कहते हैं कि इसमें चालीस आंख रखनी चाहिए, चालीस नहीं रखी हमने, चौबीस से पच्चीस आंखें दो टुकड़ों की रखी थी, यानी कि बारह तेरह टुकड़े रखे थे, चौबीस पच्चीस आंखें थी। और किसान भाइयों उसका रिजल्ट ये आया है कि इसमें ब्यांत भी हुआ। बहुत सारे मेरे किसान भाई कहते हैं, जिन्होंने बोया वो भी कह रहे थे कि मनोज भाई इसमें ब्यांत नहीं होता, आप इसमें चालीस आंख रखो। लेकिन किसान साथियों हमने हल्की मिट्टी लगाई बहुत और इसमें बहुत ज़बरदस्त ब्यांत है। मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। चौबीस पच्चीस जो हमने रखी थी, मैं थोड़ा सा एक बार दिखाने की कोशिश करूँगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, मतलब कि तीस गन्ने के आसपास इसमें स्वस्थ बिल्कुल अब किसान भाइयों तैयार हैं। और अभी ब्यात के लिए कम से कम दो महीने बचे हुए हैं। अगर हम चाहें तो इसमें और भी ब्यात ले सकते हैं किसान भाइयों, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये उपयुक्त समय है। अब इसमें धीरे धीरे हम और दस दिन बाद इसमें मिट्टी हल्की हल्की अंदर करनी शुरू कर देंगे ताकि इसका ब्यांत रोका जा सके किसान भाइयों, क्योंकि इसने बिल्कुल पूरी ज़मीन को ढक दिया है अभी। ये देखिए, अगर इसमें और ज़्यादा ब्यांत लिया तो फ़ायदे की जगह नुकसान ही होगा। तो मेरा कहना यह है कि आप इसमें ब्यांत भी ले सकते हैं, लेकिन हल्की मिट्टी लगानी पड़ेगी ब्यांत के लिए। और किसान भाइयों, जो गलतियाँ हैं वो कभी ना करें, गड्ढे से गड्ढे को जोड़ें, हल्का पानी लगाने की कोशिश करें। अगर आपकी ज़मीन रेतीली है, हल्की मिट्टी और आप ट्रेंच रिंग पिट विधि से गन्ना करना चाहते हैं तो रेतीली मिट्टी में तरीका यह है कि पहले अपने गड्ढों को बनवाने के बाद, गड्ढे करवाने के बाद उसमें लाइन से लाइन मिला ले और पानी पहले दे ले, बिना बुआई के पानी दीजिए। और अगर मिट्टी जितनी ज़मीन में गिरनी होगी वो गिर जाएगी किसान भाइयों, फिर आप उसके गन्ने की बाद में बुआई करें आठ दिन बाद, फिर उसमें हल्का पानी लगाएँ। या फिर दूसरा तरीका एक सबसे आसान ये भी है, एक एक बीज का, एक एक बीघे का बीज तैयार करिए किसान भाइयों, सिंगल आँख के टुकड़े। अगर आपकी मिट्टी हल्की है तो सिंगल आँख के टुकड़े से उसमें खड़ी आँख बो दीजिए कम से कम भी पच्चीस। अगर आपकी मिट्टी हल्की है, जैसे हमारे यहाँ पे मिट्टी बहुत सख्त है, मजबूत है, तो हमें इसकी आवश्यकता नहीं पड़ी। सिर्फ और सिर्फ किसान इस रिंग पिट में तब फैल होते हैं किसान भाइयों, जब मिट्टी हल्की होती है और मिट्टी खड्डों में शुरू में ही ज़्यादा चली जाती है, जमाव प्रभावित हो जाता है, उसमें ब्यांत नहीं आता। अब आप देख पा रहे होंगे पूरा खेत इस तरीके से भर चुका है गन्नों से कि इसमें इससे अच्छा और मैं समझता हूँ कि अभी फ़िलहाल तो कोई स्थिति है नहीं। बाकी एक से एक किसान है, मैं ये भी नहीं, ये भी नहीं कहूँगा, इसमें कोई बड़ाई की बात नहीं है। मैं चाहता हूँ कि हर किसान का गन्ना ऐसा ही हो, इसीलिए मैं ये वीडियो जो है समय समय पे अपनी भी और, और किसानों की भी लाता रहता हूँ और जानकारी सारी की सारी देने की कोशिश करता हूँ किसान भाइयों। फिलहाल इसकी स्थिति ये है कि बहुत अच्छा इसमें ग्रोथ है, बहुत अच्छा इसमें जो गन्ना है वो चला हुआ है किसान साथियों। अगर ऐसा गन्ना सारा सभी किसानों का सारा ऐसा हो जाए तो निश्चित रूप से किसान अपनी आय बढ़ा सकते हैं। और किसान भाइयों, क्योंकि हमें इसके बीच में सहफसली नहीं करनी थी तो मैंने थोड़ी सी जगह जो बीच की है वो कम करवा दी थी। मुझे लग रहा कि ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, इसमें भी बहुत है ये भी। अगर किसी को सहफसली लेनी तो थोड़ा सा इसका स्पेस भी बढ़ा बढ़ा सकते हैं और अगली बार इसमें और अच्छा सुधार करा जाएगा। जो छोटी छोटी गलतियां हैं वो आपको भी मैं बताऊंगा आगे आने वाले समय में। चैनल को सब्सक्राइब कृपया कर लीजिए और आने वाले समय में हम रिंग पिट में और भी अच्छा उत्पादन लेने की कोशिश करेंगे। क्या क्या सुधार है वे वे आने वाली वीडियो में मैं आपको सबको बताता रहूँगा किसान भाइयों।
क्योंकि जब पहली बार करते हैं तो चाहे कोई भी काम हो, निश्चित रूप से उसमें कुछ ना कुछ गलतियाँ रह जाती है, पर हम, हमसे बहुत कम गलतियाँ हुई हैं, इसीलिए हमारा जो ओवरऑल खेत है वो अच्छा चल रहा। लेकिन आगे आने वाले समय में छोटी छोटी गलतियाँ हुई हैं, ऐसी बात नहीं, उनको सुधारा जाएगा और मिलके जो है एक बहुत अच्छा उत्पादन, एक बहुत अच्छा खेत तैयार करेंगे किसान साथियों। तो जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। किसान भाइयों, वीडियो कम से कम दस दस हज़ार, बीस बीस हज़ार किसान भाई देखते हैं, लाइक भी करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करिए, तभी आपके पास समय पे वीडियो पहुंचेगी, सबसे पहले वीडियो पहुंचेगी। धन्यवाद।